The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। उत्तर प्रदेश में जूनियर शिक्षक भर्ती की तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थी तैयार हो जाइए अपने अनिवार्य प्रश्न पत्र सामान्य ज्ञान के 50 नंबरों का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने के लिए। तो आज कुछ तबीयत ज़्यादा ठीक नहीं है, इसलिए हम लोग ज़्यादा नहीं बोलेंगे। तो चलिए फटाफट हम लोग अपने प्रश्नों को देखते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। तो हमारा इस प्रैक्टिस सेट का जो पहला प्रश्न है उसमें लिखा गया है, अलीगढ़ स्थित हरदुआगंज ताप विद्युत केंद्र की स्थापना कब की गई थी? अलीगढ़ में हरदुआगंज जो ताप विद्युत केंद्र है उसे कब बनाया गया था? आप लोग फटाफट विकल्प पढ़ते रहिए और आंसर बताते रहिए। इसका आपका 1942 विकल्प भी बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं। एक उपकरण है जिसका नाम है पायरोमीटर। पायरोमीटर से क्या मापा जाता है यही आपको बताना है। तो पायरोमीटर से आपका विकल्प बी, जो खगोलीय पिंड होते हैं, सूर्य होते हैं, तारे होते हैं, उनका तापमान मापा जाता है। तीसरे नंबर चलते हैं। उत्तर प्रदेश में किस कृषि उत्पादन बढ़ाने में कौन सा कारक सबसे अधिक प्रभावशाली है? तो कृषि उत्पादन को बढ़ाना हो तो इन चार विकल्पों में सबसे अच्छा विकल्प कौन सा है? सही तो सभी हैं, लेकिन सबसे बेस्ट कौन सा है? तीसरे नंबर में आपका विकल्प ए, उन्नत किस्म के बीजों को बढ़ावा देना, ये हमारा बिल्कुल सही रहेगा। चौथे नंबर पर चलते हैं। इंडकी राष्ट्रीय उद्यान, जिसे हम लोग नतांकी राष्ट्रीय उद्यान इस नाम से भी जानते हैं, ये किस राज्य में है? विकल्प को फटाफट पढ़ते रहिए, फटाफट आंसर बताते रहिए। इसका पहला विकल्प नागालैंड बिल्कुल सही रहेगा। कंप्यूटर का एक प्रश्न है, एफ टी पी, इसका पूरा नाम क्या होता है? ये कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न है। एफ टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पांचवें नंबर में आपका विकल्प डी, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल बिल्कुल सही रहेगा। अगला प्रश्न भी कंप्यूटर से ही संबंधित है। जब आप लैपटॉप खोलते हैं या फिर अपना डेस्कटॉप खोलते हैं तो वहाँ मेनू आता है। मेनू, जो मेनू होता है उसमें किसकी सूची दी होती है? तो यहाँ पर मेनू में जो होता है कमांड की सूची दी गई होती है। विकल्प डी आपका बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। इम्यूनोलॉजी, इम्यूनोलॉजी इसके जनक कौन हैं? इम्यूनोलॉजी इसके जनक कौन हैं? सातवें प्रश्न में जेनर भाई साहब, एडवर्ड जेनर बिल्कुल सही रहेगा। एक पुस्तक है, बहुत फेमस पुस्तक है, सब लोग इसके बारे में जानते होंगे, सत्यार्थ प्रकाश, इसके राइटर कौन हैं? तो सत्यार्थ प्रकाश विकल्प ए स्वामी दयानंद सरस्वती ने लिखा है। आगे बढ़ते हैं। अमेरिकी प्रशासन में, अमेरिकी जो प्रशासन है जिसमें बाइडन राष्ट्रपति बने हैं, तो बाइडन के प्रशासन में निम्न में से किस भारतवंशी को चीफ ऑफ स्टाफ के पद पर नियुक्त किया गया है?
तो किसे किया गया है? विकल्प ए तारक शाह, बिल्कुल सही है। इस प्रैक्टिस सेट की खासियत यही है कि इसमें सभी प्रकार के प्रश्न हैं, जो भी आपके सिलेबस में लिखा गया है हर टॉपिक को ये प्रैक्टिस सेट कवर करता है। दसवें नंबर पर चलते हैं, किस राज्य सरकार ने हाल ही में पंख योजना की शुरुआत किया है? तो पंख योजना कहाँ पर लॉन्च की गई है? याद होना चाहिए, बहुत अच्छी योजना है। इसमें आपका सबसे आखिरी वाला जो विकल्प होगा विकल्प डी मध्य प्रदेश बिल्कुल सही रहेगा। ग्यारह नंबर पर चलते हैं और एक मिनट का समय दीजिए। हाँ, ग्यारह नंबर में लिखा गया है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस पूर्व न्यायाधीश को जेड प्लस सुरक्षा प्रदान की है? तो जेड प्लस सुरक्षा किसे दिया गया है? सबको पता है यहाँ पर विकल्प ए रंजन गोगोई बिल्कुल सही है, क्योंकि इन्होंने अयोध्या का फैसला सुनाया था। बारह नंबर पर चलते हैं, जकार्ता में आसियान सचिवालय में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो आसियान में भारत के अगले राजदूत विकल्प ए जयंत खोबरागड़े हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तेरह नंबर पर, निम्न में से किस बॉलीवुड अभिनेता के नाम पर दक्षिण दिल्ली में एंड्रयूज गंज में एक सड़क का नाम रखा गया है? तो किस भारतीय अभिनेता के नाम पर ऐसा किया गया है? विकल्प सी सुशांत सिंह राजपूत बिल्कुल सही है। कुछ प्रश्न हमारे यहाँ रीजनिंग के हैं, चलिए फटाफट हम लोग इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है हकलाना, इस ये किसकी किस प्रकार की डिसेबिलिटी होती है, यानी कमी होती है, बोली की जो कमी होती है उसको हम लोग हकलाना कहते हैं। इसी प्रकार बहरापन किसकी कमी होती है? अब आप लोग यहाँ पर कान टिक मत लगाइएगा, जल्दबाजी में हो जाएगा गलत। जो बहरापन होता है वो सुनने संबंधी बीमारी होती है, यानी श्रवण की बीमारी होती है। तो विकल्प ए यहाँ पर आपका बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं पंद्रह नंबर के प्रश्न पर। अच्छा, पंद्रह नंबर में यहाँ पर पहले समझ लीजिए कि ये कथन ए जो है वो कथन है, आर जो है वो कारण है। ठीक है, अब हम लोग इसके आगे सॉल्व करते हैं। ठीक, तो कथन में क्या दिया गया है? टेलीफोन के तार, टेलीफोन के तार में ये मैं यहाँ पर नहीं रहेगा, टेलीफोन के तार गर्मी में बहुत लचक जाते हैं। ठीक है, अच्छी बात है, गर्मी में लचक जाते हैं, ये तो सभी लोगों ने जानते ही हैं। इसका कारण क्या दिया है? वे गर्मी के कारण ज़्यादा फैल जाते हैं। तो ये कथन तो सही है, कारण भी सही है, लेकिन जो कारण है वो कथन की स्पष्ट व्याख्या नहीं करता है। सही तो है लेकिन स्पष्ट व्याख्या नहीं करता है। इस प्रकार इस प्रश्न के लिए आपका पहला विकल्प यदि कथन और आर दोनों सही हैं तथा आर ए का सही कारण नहीं है, पहला जो आपका ऑप्शन रहेगा बिल्कुल सही रहेगा। सोलह नंबर चलते हैं। सोलह नंबर एक बाइनरी संख्या को सॉल्व करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम कल ही प्रैक्टिस सेट में बताया था कि हम लोग जो आपका रीजनिंग है उसको डिटेल में पढ़ेंगे। तो जब हम लोग बाइनरी नंबर पढ़ेंगे तो आप इस प्रकार के क्वेश्चन कर लेंगे। अगर आता है तो आप अभी इसको सॉल्व कर लेते हैं, विकल्प सी यहाँ पर सही है, और नहीं आता इसको अभी छोड़ दीजिए, हम लोग जब डिटेल में चैप्टर वाइज पढ़ेंगे तो इसको सॉल्व कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग, एक मिनट का समय दीजिए। हाँ, सत्रह नंबर के प्रश्न में क्या करना है, जो तीन से भिन्न है उसे चुनना है। ये ए बी सी डी दिया गया है, इसमें से जो सबसे भिन्न है वो कौन सा है यही आपको बताना है।
देखिए योग, गुणा, विभाज्यता ये क्या है, ये गणित की एक नॉर्मल प्रक्रिया होती है। और व्यकलन, व्यकलन आप लोग इंटरमीडिएट में आप लोगों ने पढ़ा होगा, इसमें जोड़ घटाना गुणा भाग सब शामिल होता है। तो विकल्प बी यहाँ पर सबसे डिफरेंट है। आगे बढ़ते हैं अठारह नंबर पर, घड़ी संबंधी प्रश्न है, बहुत ही आसान प्रश्न है। एक व्यक्ति अपने मित्र से पहली बार बारह बज के तीस मिनट पर मिलता है, ठीक है, दूसरी बार एक बीस पर और अगली बार दो तीस पर, अगली बार चार बजे मिलता है। तो आपको बताना है कि वो चार बजे के बाद कब अगली बार जाकर मिलेगा। तो देखो भैया बारह तीस से लेके एक बीस तक कितना समय हो जाएगा, तो बारह तीस से लेके एक बीस यानी कि पचास मिनट का समय आएगा, ठीक है। एक बीस से लेके दो तीस तक कितना समय होगा, तो एक बीस से दो बीस और तीस यानी कि साठ और सत्तर, सत्तर मिनट का समय आएगा। और दो तीस से लेके चार बजे तक कितना समय होगा, तो दो तीस तीन तीस यानी कि साठ मिनट और फिर तीस मिनट और यानी कि नब्बे मिनट का समय होगा। तो आप देख रहे हैं जो क्रम बन रहा है वो पचास सत्तर नब्बे का क्रम बन रहा है, यानी अगली संख्या कौन सी होगी, अगली संख्या एक सौ दस होगी। एक सौ दस मिनट बाद वो जाकर मिलेगा। तो चार बजे के बाद, ये चार बजे के बाद एक सौ दस मिनट कब होगा, तो चार बजे के बाद पहले एक सौ बीस मिनट जोड़ लीजिए, यानी कि दो घंटा जोड़ लीजिए। तो चार पाँच बजे, छः बजे, छः में से दस मिनट घटा दीजिए तो एक सौ दस मिनट आ जाएगा। तो छः बजे में से दस दस मिनट घटाएंगे तो पाँच बज के पचास मिनट, विकल्प सी आपका बिल्कुल सही रहेगा। वीडियो पॉज करके इस प्रश्न को आप आराम से कर लीजिएगा। उन्नीस नंबर पर चलते हैं, कैलेंडर का प्रश्न है। ये प्रश्न हम लोगों ने रीजनिंग के जूनियर शिक्षक भर्ती में बीस प्रैक्टिस सेट कराए हैं। उस बीस प्रैक्टिस सेट अगर आपने देखा है तो ये जो कैलेंडर का प्रश्न है आपके लिए हलवा है, ठीक है। ये इसको यहाँ पर हम लोग सॉल्व नहीं करेंगे, कैलेंडर हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, उसके लिए चिंता मत करिए, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं अगर आपने हमारे बीस प्रैक्टिस सेट देखे हैं जूनियर शिक्षक भर्ती के लिए। इसके लिए आपका विकल्प सी शनिवार बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। कुछ प्रश्न हम लोग सॉल्व नहीं कर रहे हैं क्योंकि सॉल्व करने में समय लगता है, तो रीजनिंग यहाँ पर सॉल्व नहीं करेंगे, रीजनिंग को हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, उसके लिए चिंता मत करिएगा। अगले प्रश्न में है एक्स का मान निकालना है, तो इसको आप मिटा दीजिए, क्लियर। अब ये समीकरण बन गया, ये समीकरण कक्षा छः और सात में पढ़ाया जाता है। अब यहाँ से इसको सॉल्व करके x का मान निकाल लीजिए, तो x का मान जब निकालेंगे तो माइनस के तीन बटे दो और एक मान आएगा। इस प्रकार विकल्प ए यहाँ पर आपका बिल्कुल सही रहेगा बीस नंबर के प्रश्न में। आगे बढ़ते हैं इक्कीस नंबर के प्रश्न पर। ये अंग्रेजी वर्णमाला के प्रश्न है। हम लोगों ने जो बीस प्रैक्टिस सेट रीजनिंग के सॉल्व किए हैं जूनियर शिक्षक भर्ती के लिए, उसमें अंग्रेजी वर्णमाला के बहुत सारे प्रश्न किए हैं। तो अगर आप उसको भी देख लेंगे तो ये सारे छोटे छोटे प्रश्न आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसको वीडियो पॉज करके आप आराम से इसको सॉल्व करिए। इसके लिए विकल्प सी बिल्कुल सही रहेगा। अब हम लोग जीएस से बढ़ते हैं, रीजनिंग हो चुकी है ख़त्म। किस शासक वंश ने मंदिरों और ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिए गए हैं? यानी वो कौन सा वंश था जिसने ब्राह्मणों को और मंदिरों को सबसे ज़्यादा अनुदान दिया था? तो सबको लोग जानते हैं, भारतीय जो इतिहास है उसका स्वर्ण काल किसे कहते हैं? गुप्त वंश को कहते हैं। विकल्प ए बिल्कुल सही है। किस सुल्तानी काल में खालसा भूमि अधिक पैमाने में विकसित हुई थी? तो खालसा भूमि का सर्वाधिक विकास किस राजा के समय में हुआ था?
तेईस नंबर में विकल्प बी अलाउद्दीन खिलजी बिल्कुल सही है। चौबीस नंबर पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौज के नौ संगठन से संबंधित है? तो भारतीय फौज के नौ संगठन से कौन सा आयोग संबंधित है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद? बहुत खतरनाक प्रश्न है आपके हिस्ट्री का। इसका हमारा बी वाला विकल्प पील आयोग बिल्कुल सही रहेगा। पच्चीस नंबर पर चलते हैं। भारत सरकार ने वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में पारित किया था? तो वन संरक्षण अधिनियम कब आया था? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, पर्यावरण का सारी चीज़ें आप रटते जाइए। उन्नीस सौ अस्सी यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। छब्बीस नंबर पर चलते हैं। विश्व का सर्वाधिक क्षुब्ध पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? सर्वाधिक क्षुब्ध पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो छब्बीस नंबर में आपका सबसे आखिरी विकल्प मानसूनी बायोम बिल्कुल सही है। सत्ताईस नंबर पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश में प्रथम निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क की स्थापना कहाँ पर किया गया था? निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क आगरा में लगाया गया था, विकल्प सी सही है। अट्ठाईस नंबर पर चलते हैं। निम्नलिखित में निम्नलिखित लोक नृत्यों में से कौन उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र का लोक नृत्य नहीं है? चलिए बताइए भैया, कौन सा बुंदेलखंड का नहीं है? सबको पता है ये डांडिया कहाँ होता है, डांडिया गुजरात में होता है, ये बुंदेलखंड में नहीं होता है। आपका बी वाला विकल्प सही है। उनतीस नंबर पर चलते हैं। डॉक्टर भीमराव डॉक्टर भीमराव अंबेडकर नामक जो नक्षत्रशाला है वो कहाँ पर है? तो इसका रामपुर विकल्प सही है। उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन कहाँ पर पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन भारत में कहाँ पर पाए जाते हैं? तो यहाँ पर आपका विकल्प बी शिलांग के पठार पर पाए जाते हैं। इकतीस नंबर में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है, कौन सा जोड़ा गलत है, ये आपको बताना है इकतीस नंबर में। फटाफट आप विकल्प को देख लीजिए। यहाँ पर जो आपका पहला विकल्प है बालको, बालको कहाँ है? रामपुर में, ये बिल्कुल गलत लिखा गया है, बाकी सब आपके सही हैं। बत्तीस नंबर पर चलते हैं। एक स्थानांतरण खेती जिसका नाम है बेबर, बेबर क्या होती है? एक स्थानांतरण खेती होती है। ये भारत के किस राज्य में होती है? तो बत्तीस नंबर में सबसे आखिरी विकल्प, विकल्प डी आपका बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान का पहला संविधान संशोधन कौन सा था जिसके माध्यम से भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता स्वतंत्रता के दुरुपयोग तथा जमींदारी उन्मूलन कानूनों की वैधता से संबंधित प्रावधान किए गए थे? बस आपको इतना बताना है कि संविधान का पहला संविधान संशोधन कब किया गया था। तो याद रखना चाहिए, पॉलिटी का बहुत फेमस क्वेश्चन है। आपका विकल्प सी उन्नीस सौ इक्यावन यहाँ पर आपका बिल्कुल सही रहने वाला है। चौंतीस नंबर पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है? चलिए इन चार विषयों में से कौन सा विषय समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है?
तो भैया यहाँ पर आपका विकल्प सी वन्य पशु एवं पक्षियों की सुरक्षा, यह समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर प्रणाली में निम्न में से इनपुट डिवाइस का उदाहरण नहीं है। तो इन चार विकल्पों में से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? बहुत आसान प्रश्न है। ये प्रिंटर जो होता है ये आउटपुट होता है, यहाँ पर विकल्प भी सही है। आगे बढ़ते हैं, अपने, हमारे प्रश्न हो स्टार्ट होते हैं विज्ञान के। किसी वर्णांध व्यक्ति को निम्नलिखित रंगों में से किस रंग की पहचान में कठिनाई होती है? जो वर्णांध होते हैं वो कौन सा रंग नहीं पहचान पाते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। विकल्प बी हरा और लाल यहाँ पर सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं, वो एक मिनट का समय दीजिए इसको सेट करने के लिए। हम्म, हमारा सैंतीस नंबर का प्रश्न है, कृत्रिम सिल्क के रूप में कौन सा सिंथेटिक फाइबर जाना जाता है? कुल मिला के आपको बताना है कृत्रिम सिल्क किसे कहते हैं। ठीक है, अब हम लोग इसका विकल्प देखते हैं। एक मिनट का भैया समय दीजिए, बहुत सारी चीज़ें सेट करनी पड़ती हैं। हाँ ठीक, कृत्रिम सिल्क इन चार विकल्पों में से कौन सा होता है? सबको पता है, विकल्प बी रेयान होता है। आगे बढ़ते हैं, एक मेगावाट में कितने किलोवाट होते हैं? बहुत ही आसान क्वेश्चन है कंप्यूटर का। तो एक मेगावाट में आपका विकल्प सी दस चौबीस ये आपके किलोवाट होते हैं। इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, आपकी जो मोबाइल है उसमें एमबी होता है, जीबी होता है, एक जीबी में दस चौबीस एमबी होता है। आगे बढ़ते हैं, प्राचीन काल में मध्य प्रदेश के कतिपय साड़ी बुनकर लंबे नाखून रखते थे तथा उसमें चीरा लगाते थे ताकि धागों को मरोड़कर बढ़िया किस्म की साड़ी बना सकें। ये साड़ियाँ क्या कहलाती थीं? ये साड़ियाँ कहाँ की थी? मध्य प्रदेश की। तो उन साड़ियों का क्या नाम होता था ये आपको बताना है। और यहाँ पर आपका विकल्प ए चंदेरी साड़ियाँ बिल्कुल सही रहेगा। एक पुस्तक है जिसका नाम है देवराज, इसके राइटर कौन है? देवराज बुक के राइटर कौन है? विकल्प बी शरद चंद्र चट्टोपाध्याय बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन सा रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है? रिजर्व बैंक कौन सा कार्य नहीं करता है इन चार विकल्पों में? तो भैया जो आपके इकतालीस नंबर में है सबसे नीचे वाला क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड देना, ये रिजर्व बैंक का काम नहीं है। बयालीस नंबर पर चलते हैं। धिक्वार, ये जो पादप होते हैं इसको अलॉय भी बोलते हैं, ये किस श्रेणी में आते हैं? विज्ञान का आपका प्रश्न है, धिक्वार अलॉय पादप किस श्रेणी में आते हैं? तो बयालीस नंबर में बी एक शुष्कोद्भिद, शुष्कोद्भिद ये बिल्कुल सही रहेगा। जो आपका जीव विज्ञान है वो ज़्यादा मेरा ज़्यादा अच्छा नहीं है।
फोर्टी थ्री नंबर पर चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो ये तो बचपन से पढ़ रहे हैं, विकल्प डी हेग में है। हेग कहाँ है? नीदरलैंड में है। चौवालीस नंबर पे परम तापक्रम पैमाना कौन सा होता है? तो सबको पता है भैया, परम तापक्रम जो पैमाना होता है वो विकल्प सी कैल्विन होता है। तो कुछ प्रश्न बहुत ही आसान है, उसमें हम लोग ज़्यादा समय नहीं खर्च कर रहे हैं। मुदुमलाई वन्य प्राणी सेंचुरी किस राज्य में है? मुदुमलाई, अन्नामलाई, ये नाम किस राज्य में प्रयोग किया जाता है? ये नाम तमिलनाडु में प्रयोग किया जाता है। विकल्प सी आपका बिल्कुल सही रहेगा। छियालीस नंबर, एक मिनट, हाँ छियालीस नंबर पर चलते हैं। ऊपरी वायुमंडल की ओजोन परत का क्षरण निम्नलिखित में से किससे हो रहा है? तो ओजोन परत किसके कारण नष्ट हो रही है? सबको पता है भैया, विकल्प सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन आपका सही रहेगा। ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपके पर्यावरण का। जीव भार का जो पिरामिड होता है वो किस पारिस्थितिकी तंत्र में उल्टा बनता है? बहुत अच्छा प्रश्न है। सैंतालीस नंबर में विकल्प बी तालाब बिल्कुल सही है। अड़तालीस नंबर पर चलते हैं। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम केंद्र सरकार द्वारा किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था? राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम ये प्रारंभ किया गया था विकल्प डी उन्नीस सॉरी दो हज़ार उन्नीस में। फोर्टी नाइन नंबर पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस वर्ष राजस्व परिषद की स्थापना की गई थी? तो राजस्व परिषद आप लोगों ने उत्तर प्रदेश का इतिहास पढ़ा ही होगा, वो 1931 में किया गया था। विकल्प बी यहाँ पर सही रहेगा। और बढ़ते हैं आज के आखिरी प्रश्न पर। निम्न में से कौन सा संचरण माध्यम विद्युत तरंगों की जगह प्रकाश तरंगों को संचारित करता है? तो ऐसा कौन सा माध्यम होता है जहाँ पर विद्युत तरंगें प्रकाश तरंगों में कन्वर्ट हो जाती हैं और फिर अपने गंतव्य स्थान पर पहुँचती हैं? तो आपको सबको पता होता होना चाहिए इंटरनेट किससे चलता है? ऑप्टिकल फाइबर से होता है। तो ऑप्टिकल फाइबर में ऐसा काम किया जाता है क्योंकि विद्युत तरंगों की जो स्पीड होती है बहुत कम होती है, प्रकाश तरंगों की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए पहले विद्युत तरंगों को प्रकाश तरंगों में कन्वर्ट करते हैं, अपने जहाँ पर पहुँचाते हैं, उसके बाद फिर अगेन विद्युत तरंगों में कन्वर्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आपका विकल्प सी बिल्कुल सही रहेगा। तो ये जो प्रैक्टिस सेट है इसमें जो आपका अनिवार्य प्रश्न पत्र है पचास नंबरों का, उसका जो सिलेबस है, सिलेबस आप लोग एक बार ध्यान से देखिएगा, उसके प्रत्येक टॉपिक को ये कवर करता है, चाहे एक नंबर ही क्यों ना उस टॉपिक से पूछा जाए, लेकिन इसको कवर करता है। आपके यदि कोई मित्र जूनियर शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो उन्हें भी यह वीडियो शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपको कोई सुझाव या कोई सलाह देनी हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ और, हम लोगों ने टोटल 50 प्रश्नों को सॉल्व किया है। इस 50 प्रश्नों में आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले प्रैक्टिस सेट में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।